नमस्कार आप देख रहे हैं आपका अपना टालीपीज टीवी चैनल जहाँ पर मैं प्रया पांडे आप सभी का एक बार फ्रसे स्वागत करती हो चलिए बात कर लिए जाए कलस टीवी के दी मोस्ट पॉपुलर शो परी नीदी की जिसकी कहानी में परी पारवती का ड्रामा खत्मोरी का नाम नहीं ले रहा है जोहां अंबिका काफी समय बाद शो में वापस आई है वह को एक लंबी छुट्टी बिता कर आ रही है जब तक परी ने उनका मोचा संभाला हुआ था लेकिन अब पारवती के आने के बाद अंबिका जी के आने के बाद और परी ने जुन लोगों को अपना सच बता दिया रहा है कि वह परी है जैसे कि गुर्प्रीत जी हमारी बबली और संजुएं सबसे वापस से उसे जूट बूलना पड़ रहा है कि नहीं वह परी नहीं है वह पारवती है और उसने अंबिका सिंखानिया की पोक्सिक जन्म लिया है ये सारे बाते कहकर कहीं ने कहीं यहाँ पर पारवती अपने आपको सेख करने की कोशिश कर रहे है ताकि उसका बना-बनाया प्लान खराब ना हो लेकिन यहाँ पर गुर्प्रीत को शक होनी वाला है अंबिका पर और वो अंबिका के सामनी जो है ना हाथ फैला कर जोली फैला कर हाथ जोड कर अपनी बेटी परी उससे वापस मानती नजरा रही है जहां आगे आने वाले सेक्विंस में आप यही एक ड्रामा देखनी वाली है जहां पर हमारी प्यारी सी गुर्विंदर गुर्प्रीत जी जो है वो सारा सर जानने के बाद गुर्विंदर के खिलाफ नीती के खिलाफ तो हो ही जाएंगी लेकिन साथी साथ वो अब पारवती क को वापस लेना चाहिए अपनी बेटी को अंबिका से छीनने की कोशिश करेगी और यहां से हम लोगों अंबिका का एक नेगिटिव रोल देखने को मिलेगा क्यूंकि वो पारवती को लेकर काफी जादा साइको पना दिखाती ना सराएंगी कि नहीं पारवती सर्फ मेरी उसे वापस कर दे जहां पार अंबिका उसे धंकिया देती है कि अगर आज के बाद मेरी बेटी के आज पास भी नजर आई ना तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा तो अब गाइस क्या पारवती समझ पाएगी अंबिका की इस साइको पने इरादे को या फिर कहानी में कोई और जब जस ट्विस्ट आजाएगा तैसे आपको कैसा लग रहा है ये सीरियल का सीक्वेंस कमेंट करके जब बताईएगा